एमआईडीसी महामंडल बुटीबोरी क्षेत्र में संपादित की हुई किसानों की जमीन का वाड़े मुआवजा मिलने हेतु एमआईडीसी अंतर्गत आने वाले टाकरघाट गांव के किसान और पास में आने वाले 16 गांव के किसानों ने मिलकर निवेदन दिया है। औद्योगिक विकास अधिनियम 1961 के कलम 33 अंतर्गत जमीन संपादित की गई थी, लेकिन किसानों को जमीन का मुआवजा असमाधानकारक ही मिला। एमआईडीसी महामंडल बुटीबोरी क्षेत्र में संपादित की हुई किसानों की जमीन वाड़ी मुआवजा मिलने हेतु एमआईडीसी अंतर्गत आने वाले टाकरघाट गांव के किसान और पास में आने वाले 16 गांव के किसानों ने मिलकर निवेदन दिया है। औद्योगिक विकास अधिनियम 1961 के कलम 33 अंतर्गत जमीन संपादित की गई थी, लेकिन जमीन का मुआवजा किसानों को असमाधानकारक मिल पाया है। इस विषय में भू अर्जन अधिकारी सामान्य nagpur एक दफ्तर में किसानों ने एकजुट होकर निवेदन दिया है, लेकिन फिर भी इस विषय में अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। कृषि प्रधान देश में किसानों की सुनने वाला कोई नहीं है, ऐसे में किसान आत्महत्या बढ़ती जा रही है। भू संपादन अधिनियम की कलम 28 अंतर्गत न्यायालय ने विविध संदर्भ में मुआवजा बढ़ाने की बात की है, किंतु अभी तक किसानों को मुआवजा नहीं मिला है। निवेदन देते समय प्रहार जनशक्ति पक्ष के नेता जिला उपाध्यक्ष nagpur ग्रामीण नीलेश महुरकर, हिंगना तालुका अध्यक्ष आशीष खाड़े, टाकलघाट शाखा प्रमुख विजय अवचत, उप शाखा प्रमुख विजय पसारे और टाकलघाट गांव के किसान उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए टाकलघाट से अमोल मथुरकर की रिपोर्ट।